हालो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि भारत में कितने उच्छ नयायाले हैं तथा यह राज की राजे में और इन हाइकोट के अपना कब हुई थी और किस राजे की है किस सहर में हैं दोस्तों वैसे तु हमारे देश में किसी भी मुकदमा को शुल्जाने के लिए सुप्रेम कोट याने की उच्फितम नयायाले हैं लेकिन भारत में अधित्व हम ऐसे राज हैं जिनके पास मुकादमा को सुल्जाने के लिए अपना अपना कोट है राजियों के पास जो कोट है उसे हाई कोट के नाम से जानते हैं आज हम इसी हाई कोट के बारे में दोस्तों बात करने वाले हैं कि किस राज के पास हाई कोट है और इन हाई कोट की अस्थ चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हाँ बेल आइकोन को भी दबा दें ताकि जब भी वीडियो अपलोड करें तो सीधे आपके मोबाइल में चला जाए और आप उसे तुरंत ही देख लें क्योंकि हम लाते हैं आपके लिए अनुप की ज्यान चलिए दोस्तो बीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो भारत में सबसे पहले हाइड कोट की अश्थापना हुई थी कोलकाता में और इस हाइड कोट की अश्थापना हुई थी एक जूलाई 1862 अश्पी में फिर मुंबई हाई कोट के बाद बना दोस्तों चन्नाई हाई कोट और चन्नाई हाई कोट की आज थापना हुई थी 15 अगस्ट 1862 हिस्पी में फिर चन्नाई हाई कोट के बाद बना है इलहाबाद हाई कोट और इलहाबाद हाई कोट की आज थापना हुई थी दोस्तों 17 1306 में इसके बाद बना है दोस्तों करनातक हाइऑ गोट और करनातक हाइफ कोट के अठापना हुई थी 1884 में तथा यह हाइब पेहिंगुरू में है इसके बहाद नमीर आता है दोस्तों कफनक तोफना हाई कोट के एक्षापना होई थी 2 सितंबल 1916 हिस्पी में पटना हाई कोट के बाद बाना दोस्तों जम्मु कस्मीर हाई कोट और इस हाई कोट के एक्षापना होई थी 26 मार्च 1928 इसपी में तथा यह हाई कोट स्री नगर में है इस हाई कोट के बाद बना है दोस्तो गुवाहाटी हाई कोट और इस हाई कोट के एस्थापना होई थी एक मार्ज 1948 इस्थी में वो हाठी हाई कोट के बाद बना है दोस्तो उन्रसा हाई कोट और उन्रसा हाई कोट के अस्थापना हुई थी 26 जूलाई 1948 इस्थी में तथा यह हाई कोट करटक सहर में है फिर इस हाई कोट के बाद बना है दोस्तो राजस्थान हाई कोट और राजस्थान हाई कोट के अस्थपना होई थी 21 जून 1949 में तथा यह हाई कोट जोदपूर में है राजस्थान हाई कोट के बाद बना है दोस्तों आंधर प्रदेश हाई कोट और इस हाई कोट के अस्थापना होई थी 5 जुलाई 1904 में तथा यह हाई कोट अमरावती में है आंधर प्रदेश हाई कोट के बाद बना दोस्तों मद्र प्रदेश हाई कोट और मद्र प्रदेश ह के बाद बाना दोस्तों केरल हाइकोट और केरल हाइकोट के अस्ठापना हुई थी माई1906 में तथा गुझरात का हाई कोथ अहमद्राबाद में है गुजात हाई कोट के बाद बना है दोस्तों दिल्ली हाई कोट और दिल्ली हाई कोट के अस्थापना हुई थी 21 अक्तूबर 1986 में दिल्ली हाई कोट के बाद बना है दोस्तों पंजाब तथा हरियाना हाई कोट और इस हाई कोट के अस्थापना हुई थी 21 10 अक्तूबर 1966 शपी में तथा यह है कोट चंडीगंद में है इसके बाद बना है दोस्तों तो वित ह All प्रेदेश हाई कोट करना हुई थी 25 जनवारी 1971 Candi Senis premonимся in यह कोट 2007 सिमला में है और dedis हा देश और सिंक्यम हाई कोट और इस हईकोट की अस्ठापना होई थी 56 माई 1975 यह हाईकोट गंगदोग में हैं इस ऑर के बाद बाद है दोसतो चनल गड़ हाईकोट तथा चनल गर्ड़ हाईकोट के अस्ठापना होई थी एक नमबर 2016 में तथा यह हाई कोट दिलासपूर में है 36 हाई कोट के बाद बना दोस्तो उत्राखंड हाई कोट और इस हाई कोट के अस्थापना होई थी 9 नौमबर 2020 में तथा उत्राखंड का हाई कोट नैनी ताल में है उत्राखंड हाई कोट के बाद बाना दोस्तो जारखंड हाई कोट तता जारखंड हाई कोट के अस्थापना हुई थी 15 नवंबर 2000 इस्पी में और जारखंड का हाई कोट राची में राची हाई कोट के बाद बना दोस्तो मेघाले हाई कोट और मेघाले हाई कोट के अस्थापना हुई थी 23 मार्श 2013 इसपी में तथा यह हाई कोट फिलोन में है इस हाई कोट के बाद मनिपूर हाई कोट का अस्थापना हुआ और मनिपूर हाई कोट के अस्थापना 25 मार्च 2013 इसपी में हुआ और यह हाई कोट इंफाल में है इंफाल हाई कोट के बाद बना है दोस्तो तुरी पूरा हाई कोट और तुरी पूरा हाई कोट के अस्थापना हुई थी 26 मार्ज 2013 इसपी में तथा यह हाई कोट अगरताला में दोस्तो इन सब हाई कोट के बाद में हाल ही में एक और हाई कोट बना है जिसका नाम है तेलंगाना हाई कोट और इस हाई कोट के अस्थापना हुई है एक जनुवारी 2019 इस्थी में और यहाई कोट है हैडराबाद में दोस्तो यहां था भाती राजियों के हाई कोट और इन हाई कोट कैस्थ अपना कब होई थी तथा किस राजिय का हाई कोट कहा है दोस्तो यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें जरूर बताएं और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सस्क्राइब जरूर करें हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए सीखते रहें और आगे बढ़ते रहें